नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। हम लोग यहाँ पे NCERT Class-6 का MCQ देख रहे थे। NCERT का लेक्चर जो है क्लास 6 का मैं यदि बात करूँ तो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। टोटल आपको 12 लेक्चर अपलोड किया गया है, तो जाके आप देख सकते हैं। इसमें जो है आपको प्री पॉइंट ऑफ व्यू से साथ साथ मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वहाँ पे आपको बताया गया है। तो आप उस क्वेश्चन को बहुत सारे लोग किए भी हैं और जो नहीं किए हैं उसको ज़रूर करेंगे। साथ ही साथ ये MCQ भी उसके साथ आप लोग कर लेंगे तो ये आपका जो है NCERT Class-6 complete हो जाएगा। आगे आने वाले क्लास सेवेंथ से हम चैप्टर वाइज जो है MCQ कर लेंगे, यानी जैसे हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे तो चैप्टर फिनिश होने के बाद ही हम लोग MCQ को देख लेंगे। तो चूँकि यहाँ पे MCQ नहीं हुआ था, कुछ लोगों का डिमांड भी था MCQ का, पर्सनली मैसेज था मेरे को, तो चलिए हम लोग MCQ करते हैं। और इससे पहले एक और बात मैं बता दूं कि इस चैनल पे और भी कुछ वीडियो पड़े हुए हैं, जैसे फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो है। इसके अलावा REASONING का एक रिवीजन पर्पज से वीडियो बनाया गया है, तो जिनको REASONING का रिवीजन करना है मात्र 4 से 4.5 घंटे में आप जाके रिवीजन कर सकते हैं। आप जाएंगे लाइव सेक्शन में या प्ले लिस्ट में जाएंगे तो REASONING आपको मिलेगा, वहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा मैथमेटिक्स का भी अर्थमेटिक पर्सन का लेक्चर अपलोड किया गया है, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं। यदि कोई आपका फीडबैक कमेंट होगा ज़रूर करेंगे, ठीक है। मैं आपको इनिशियल में ही बताया था कि बेस्ट सिस्टम हम लोग का तभी बन सकता है जब आप अपना फीडबैक दें, क्योंकि सिस्टम बेस्ड कैसे बनेगा मैं बताया था। मान लीजिए कोई सिस्टम है, ये यूट्यूब हम लोग का माध्यम है अभी पढ़ने का। मैं आपको यहाँ से कोई भी कंटेंट जो है, कोई भी सब्जेक्ट आपको बता रहा हूँ, आपके पास पहुँच रहा है, ठीक है। आपको इससे क्या गेन हो रहा है, नहीं हो रहा है, आप क्वेश्चन आंसर करेंगे तो हमें पता चलेगा, ठीक है, कि आप कितना गेन कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सब काम आप ज़रूर करेंगे, साथ साथ अपना फीडबैक लिखेंगे तो मैं इम्प्रूव करूँगा और हम लोग जो है इस सिस्टम के यूज करके और अपना बेस्ट यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो NCERT का आप MCQ देखने से पहले जाके NCERT का वीडियो जरूर देख ले, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। मैं इसे लिंक भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दूंगा। वो वीडियो देखने के बाद ये क्वेश्चन यदि आप करेंगे तो बिल्कुल ही आपको ईजी क्वेश्चन लगेगा सारा, और बिल्कुल ईजी ईजी क्वेश्चन है भी, चूँकि ज़्यादा डेप्थ में यहाँ पे है नहीं, मैं पहले ही बताया हूँ। तो जैसे ही हम लोग आगे क्लास को देखेंगे तो काफ़ी डेप्थ में आपको देखने को मिलेगा। जैसे देखिए ये जो चैप्टर है बेसिकली वैदिक जो है संस्कृति से रिलेटेड है, तो वैदिक संस्कृति को उतना यहाँ पे डेप्थ में बताया नहीं गया है, ठीक है।
तो उसके बेसिस पे जो भी क्वेश्चन बन पाते हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। बाकी आगे हम लोग चल के देखेंगे कि आखिर वैदिक संस्कृति का प्रसार कहाँ से कहाँ था, वैदिक संस्कृति के समय धार्मिक स्थिति क्या थी, सामाजिक स्थिति क्या थी, वैदिक संस्कृति के समय अर्थव्यवस्था कैसा था, ठीक है, ये सब पहलू पर हम लोग चर्चा करेंगे काफ़ी डिटेल्ड में, ठीक है। चलिए तो देखते हैं, पहला नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखें, लिखा है ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किन नदियों का उल्लेख सबसे कम हुआ है, यानी सबसे कम बार किसका उल्लेख हुआ, आपसे यही पूछा जा रहा है, ठीक है। सबसे कम बार किसका उल्लेख हुआ है? सरस्वती नदी, सिंधु नदी, गंगा, यमुना, ब्यास। आपको आंसर करना है। तो देखिए सरस्वती, सिंधु और ब्यास, इनका उल्लेख तो ऋग्वेद में आपको बहुत बार देखने को मिलता है। सरस्वती तो सबसे पवित्र नदी थी उस टाइम की, ठीक है। सिंधु नदी का उल्लेख काफ़ी बार देखने को मिलता है, लेकिन गंगा यमुना का उल्लेख काफ़ी कम बार हुआ है वहाँ पे, ठीक है। तो इसलिए उत्तर आपका यहाँ पे क्या बन जाएगा, तीन और चार, ठीक है। चलिए आप लोग आंसर भी साथ साथ करते रहेंगे, ठीक है। जिनको लेक्चर स्लो लग रहा होगा वो फास्ट करके सुन लेगा। खैर ये लेक्चर बहुत आपका कम टाइम का होने वाला है, तो अप्रॉक्स इसमें दस क्वेश्चन है, तो आप तुरंत इसको देख लेंगे, साथ साथ आंसर जरूर करते रहेंगे। और मैं बताया कमेंट बॉक्स में आप अपना उत्तर जरूर लिखेंगे कि आप कितना आंसर कर पाएँ, ठीक है, ये कमेंट जरूर आप करेंगे। तो चलिए आंसर जिनका भी तीन और चार है बिल्कुल ही सही है कि ऋग्वेद में जो है सबसे कम बार जो उल्लेख हुआ है, सबसे कम बार जो उल्लेख हुआ है वो हुआ आपका गंगा और यमुना का, ठीक है। सबसे पवित्र पूछ दिया जाता, आप टिक करते सरस्वती नदी, ठीक है। ये अभी खैर विलुप्त है, अभी ये इसका अस्तित्व है नहीं इस नदी का। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, आंसर करेंगे। निम्न में से कौन ऋग्वेद में वर्णित देवता है? इनमें से आपको ऋग्वेद में वर्णित देवता कौन है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, गार्गी, इंद्र, मूषक, इनमें से कोई नहीं। आंसर करेंगे आप लोग। चलिए कोई नॉइज जाएगा तो इसे इग्नोर करेंगे। साथ ही साथ मेरे को थोड़ा क्या है अभी भी कोल्ड जो है तो आवाज़ जो है थोड़ा सा हो सकता है इसमें क्लैरिटी कम जाए, तो आप एडजस्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे, चलिए आंसर कर लिए होंगे आप लोग। ऋग्वेद में जो वर्णित देवता थे ये थे इंद्र, और इंद्र का उल्लेख इसमें देखेंगे तो सबसे मैक्सिमम बार इन्हीं का उल्लेख हुआ है। अगर ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता कि ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार किनका चर्चा हुआ, सबसे ज़्यादा बार किनके लिए जो है आपको चर्चा किया गया है, उनके बारे में बात किया गया है, ठीक है, तो आपका आंसर इंद्र ही होता, और यहाँ भी इंद्र है। गार्गी तो एक विदुषी थी, ठीक है। चलिए तो आंसर यहाँ पे भी जिनका भी सही है, बिल्कुल ही सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखें, ऋग्वेद की भाषा क्या है? हिंदी, प्राक या संस्कृत और तमिल, इनमें से कोई नहीं। यानी वैदिक संस्कृत, देखिए आज का जो संस्कृत है और जो वैदिक काल की संस्कृत थी उसमें थोड़ा सा अंतर था, ठीक है।
तो आप आंसर करेंगे। चलिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। ऋग्वेद की जो भाषा थी वो पुराना जो है वैदिक संस्कृत ही थी, आज की संस्कृत नहीं, इससे थोड़ा अलग, तो यही बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे देखते हैं। आर्य लोग अपने विरोधियों को निम्नलिखित विकल्पों में क्या कहते थे? आर्य लोग जो अपने विरोधी के लिए क्या टर्म यूज करते थे? दस्यु, शत्रु, विरोधी या अरि। क्या टर्म यूज करते थे आर्य, बताएंगे आप लोग। देखिए आर्य लोग जो है अपने विरोधियों के लिए जो टर्म यूज करते थे वो यूज करते थे दस्यु। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच देखें, इजी से क्वेश्चन है। चरक संहिता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? खगोल, गणित, व्याकरण, चिकित्सा। बताएंगे। चरक संहिता जो ये बुक है, ठीक है, ये किताब जो है किससे संबंधित है? खगोल से, गणित से, व्याकरण से या चिकित्सा से। देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। चरक संहिता जो है ये आपको चिकित्सा से संबंधित है, क्लियर है। ये चरक जो है एक वैद्य थे, ठीक है, और इन्हीं के द्वारा ये जो है बुक लिखा गया है, तो बिल्कुल ही जिनका ऑप्शन डी है बिल्कुल ही सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखें, अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द या नाम ऋग्वेद में मिलता है? ठीक है, आपको बताना है ऋग्वेद में इनमें कौन सा मिलता है। पुरुजन या विष, भरतजन या विष, यदुजन या विष। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है। बताइए आप लोग कौन सा आंसर होगा। चलिए आप लोग आंसर करेंगे। चलिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि ऋग्वेद में कौन सा शब्द यहाँ पे मिल, मिलता है। तो यहाँ पे देखिए पहला जो लिखा है पुरुजन या विष, ठीक है। तो एक्चुअली में उस समय जो है ये जन शब्द जो है या समुदाय, देखिए जनरली जो है जनता या पूरे समुदाय के लिए जो समाज में लोग रहते थे उनके लिए शब्द यूज किया जाता था जन, ठीक है। और ये विष जो शब्द दिख रहा है ये वैश्य के लिए यूज किया जाता था, ठीक है। तो जन जो है आपको पूरे जनता या समुदाय के लिए यूज किया जाता था, तो पुरुजन या विष, भरत जन या विष, यदुजन, ये सारा जो है टर्म उस समय यूज होता था। तो इसमें सारा ही ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो आपका यहाँ पे ऑप्शन डी बन जाएगा, एक, दो और तीन। क्लियर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी इस पे ऊपर हम लोग चर्चा कर चुके हैं, तो जो लोग भी लेक्चर नहीं देखे हैं वो जाके देख लेंगे प्लेलिस्ट में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य लोग यज्ञों में किसकी आहुतियां देते थे? देखिए उस समय यज्ञ होता था, लोगों का मान्यता था यज्ञ होने से बारिश हो जाएगा, यज्ञ होने से जो है खुशहाली आएगी, ठीक है। आज भी जो है ऐसा मान्यता है। तो उस समय लोग यज्ञों में किसकी आहुति देते थे, यही पूछा जा रहा है। घी की, अनाज की, जानवरों की, उपयुक्त सभी की।
तो आज भी आप देखते होंगे यज्ञ जो वगैरह आपको देखने को मिलता होगा। देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे, घी की, अनाज की और साथ साथ जानवरों की भी आहुति दी जाती थी। ठीक है, आज भी हमारे समाज में आपको पता है बलि प्रथा जो है, और बहुत जगह आप देखते हैं जानवरों की बलि दी जाती है। खैर इस पे हम लोग चर्चा नहीं करेंगे, बट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए यार ये लोग जो है यज्ञों में किसकी आहुति देते थे, तो ये उपयुक्त सभी हो जाएगा। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए वेदों की संख्या, वेदों में संख्या जो है, यहाँ पे वेदों की जो संख्या है चार है, आपको पता है। वेदों, यहाँ पे ध्यान देंगे, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे कर लेंगे। वेदों की संख्या चार है, इनमें सबसे नया वेद निम्नलिखित में से कौन सा है? आपसे सबसे जो है मॉडर्न नया पूछा जा रहा है कौन सा है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, यही चार वेद हैं, आप सभी को पता ही है। तो इनमें सबसे नया कौन है बताएंगे, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। देखिए इन सब में सबसे नया जो है ये है अथर्ववेद। ठीक है, सबसे नया यही है, सबसे बाद का। इसमें अगर पूछ देता है कि सबसे पुराना वेद कौन है, तो आपका उत्तर क्या हो जाता है? ऋग्वेद। ठीक है, ये सबसे पुराना था, ये सबसे आपका पुराना था, लेकिन सबसे नया पूछा जा रहा था तो आपका आंसर डी ही होगा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। ऋग्वेद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? देखिए यहाँ पे ध्यान से पढ़ेंगे, पूछा जा रहा है कौन सा कथन गलत है। ठीक है, पहला देखिए, ऋग्वेद में सभी सूक्तों की रचना पुरुषों द्वारा की गई है। दूसरा है, ऋग्वेद की भाषा प्राक संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती है। और तीसरा है, ऋग्वेद का उच्चारण या श्रवण किया जाता था, न कि इन्हें पढ़ा जाता था। तो आपसे पूछा जा रहा है कौन सा इसमें गलत है, उत्तर करेंगे इसका। चलिए आप लोग उत्तर कर लिए होंगे। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कौन सा गलत है, ठीक है, कथन। तो देखिए पहला लिखा है कि सभी सूक्तों की रचना केवल पुरुषों द्वारा, तो ये पुरुषों द्वारा नहीं, कुछ महिलाएं भी रचना की थी, कुछ विदुषी भी थी, ठीक है, उनके द्वारा भी कुछ सूक्त दिए गए थे, कुछ श्लोक जो है दिए गए थे, तो इसलिए स्टेटमेंट जो है गलत हो गया। दूसरा देखें, ऋग्वेद की भाषा जो है प्राक संस्कृत, अभी हम लोग एक क्वेश्चन किए भी थे, तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल ही सही है। और ऋग्वेद का उच्चारण और श्रवण किया जाता था, ना कि इन्हें पढ़ा जाता था। ऋग्वेद में जो पढ़ने का तरीका था, इसका उच्चारण किया जाता था और विद्यार्थीगण जो भी होते थे वो सुनते थे, इसका श्रवण किया जाता था, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। इसका एक अपना तरीका होता था, ठीक है, वेद को पढ़ने का एक तरीका होता था, एक लय है, जिस लय में ही, जिस टोन में ही इसको पढ़ा जाता था, ठीक है। तो इसका उच्चारण होता था और इसका श्रवण होता था, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे दो और तीन तो सही है, एक जो है गलत है, तो आपका आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे केवल एक, ठीक है, क्लियर है, आंसर हो जाएगा केवल एक। अब इसी क्वेश्चन में आपसे पूछ देते हैं हम कि बताइए कौन सा कथन सही है, ठीक है।
कौन सा कथन सही है? अब आपका उत्तर क्या हो जाता है यहाँ पे? दो और तीन, ऑप्शन सी हो जाता। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किन नदियों का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ है? यहाँ पूछा जा रहा है कि सबसे ज्यादा जो है बार कौन से नदियों का उल्लेख हुआ है? सरस्वती, सिंधु, गंगा, यमुना। देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोग फर्स्ट किए थे, उसी पे बेस्ड है ये। ठीक है, तो देखिए ऋग्वेद में बात की जा रही है। ठीक है, ऋग्वेद में सबसे अधिक बार जो है सिंधु नदी का उल्लेख हुआ है। सिंधु और इसकी सहायक नदियों का उल्लेख सबसे ज़्यादा बार हुआ है। ठीक है, सबसे कम गंगा और यमुना का हुआ है, ये क्वेश्चन हम लोग देखे थे, तो उत्तर हो जाएगा आपका सिंधु। ठीक है, क्लियर है। देखिए क्लास सिक्स में जो कंटेंट की बात करें तो अधिक है नहीं। ठीक है, तो क्वेश्चन जो है ज़्यादा यहाँ पे बनाया नहीं जा सकता है, डेप्थ में क्वेश्चन बनाने का जो है चांसेस बहुत कम है। बाकी जितना हो सकता था मेरा कोशिश रहा कि आपके लिए जो है किया जाए, तो इतना ही क्वेश्चन हम लोग रखेंगे। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना फीडबैक वगैरह लिखेंगे कि आपको जो है कोई अगर समस्या है इससे रिलेटेड या कोई अन्य सब्जेक्ट से रिलेटेड तो आप लिख सकते हैं। ठीक है, और चैनल को जो है पढ़ने वाले बच्चों के पास अधिक से अधिक आप लोग शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। ठीक है, इस लेक्चर में हम लोग कुछ कम ही क्वेश्चन किए, बाकी आगे चल के हम लोग डेप्थ में पढ़ेंगे, परेशान नहीं होना है। बाकी वैदिक संस्कृति के बारे में हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें भी ऋग वैदिक काल हम लोग देखेंगे, तो ऋग वैदिक काल में हम लोग देखेंगे पूर्व ऋग वैदिक काल, उत्तर ऋग वैदिक काल। ठीक है, पूर्व ऋग वैदिक काल में जो है लोकेशन देखेंगे कि प्रसार इनका कहाँ था, आर्य लोग जो है आर्य लोग कहाँ रहा करते थे। उत्तर वैदिक काल आते आते जो है क्या चेंजेज आया, पूर्व ऋग्वैदिक काल और उत्तर ऋग्वैदिक काल में क्या चेंजेज आया, समाज में क्या परिवर्तन आया, स्त्रियों की दशा में क्या चेंजेज आया, ठीक है, धार्मिक स्थिति में क्या उनकी मान्यताएं जो है चेंज हुई, ये सारा चीज़ हम लोग बिल्कुल डेप्थ में देखेंगे। ठीक है, और उस समय का जो है आर्थिक स्थिति कैसा था, अर्थ जो है लोगों का अर्थव्यवस्था, लोगों का जो है अर्थव्यवस्था किस पे डिपेंड करता था, ये सब पे हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आगे चल के डेप्थ में हम लोग करेंगे, परेशान बिल्कुल नहीं होना है। चलिए इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, बाकी लेक्चर को अधिक से अधिक लोग तक पहुंचाएं आप। बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद।